नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है जी आप सभी का। Sports Live देख रहे हैं हम और इस समय हम आप देख ही रहे हैं कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच में एक बेहतरीन टेस्ट मैच बेंगलुरु के मैदान पर खेला जा रहा है। आज खेल का चौथा दिन है, लेकिन जिस और ये टेस्ट मैच जा रहा है, हमें थोड़ा सा पीछे मुड़कर इतिहास पर अगर नजर डालें तो साल 2001 में एक टेस्ट मैच हुआ था कोलकाता के ईडन गार्डन में। वो 2001 वाला टेस्ट मैच भारत ने मिरेकल्स बेहतरीन परफॉर्मेंस आखिरी दिन में किया था फिफ्थ डे में, और भारत ने उस मुकाबले को जीता था और उससे मिलता जुलता ये मैच नजर आ रहा है। तो एक बार फिर कहीं ना कहीं फैंस के मन में भी ये सवाल उठने लग गए हैं कि जिस और ये मैच जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से छियालीस पर आउट थे पहली इनिंग्स में, उसके बाद जो वापसी हुई है, स्पेशली सरफराज खान ने जो शतक लगाया, ऋषभ पंत ने जो अर्धशतक लगाया और विराट और रोहित ने जो शुरुआत दिलाई, लगता कुछ ऐसे ही है कि ये मैच पांचवें दिन में जाकर के भारत जो है ऐसे ही मार्जिन से शायद जीत सकता है।
देखिए, आपने 2001 वाले टेस्ट की बात करी और अब 2024 चल रहा है, लगभग 23 साल का अंतर है। 2001 में क्या हुआ था आपको दोबारा से ऑब्वियसली सबको पता है उस आइकॉनिक टेस्ट के बारे में, एक बार दोबारा से मेमोरीज रिफ्रेश कर देते हैं। ऑस्ट्रेलिया पहली इनिंग में बल्लेबाजी करता है, भारतीय टीम जो अपनी पहली पारी में जाती है तो वहां पर बल्लेबाजी भारतीय टीम की फेल हो जाती है।
जी।
फॉलो ऑन मिलता है इंटरेस्टिंगली Team India को। फॉलो ऑन में इतनी बेहतरीन बल्लेबाजी यहां पर वीवीएस लक्ष्मण और राहुल द्रविड़ कर जाते हैं कि ऑस्ट्रेलिया देखते रह जाती है। अब छह सौ सत्तावन रन पर सात विकेट, तब जाकर डिक्लेरेशन होती है। और फिर जब ऑस्ट्रेलिया रन चेस के लिए आती है वहां पर एक सौ इकहत्तर रनों से हार मिलती है ऑस्ट्रेलिया को। मतलब वहां से एक टेम्पलेट भी चेंज हो गया कि क्या वाकई में फॉलो ऑन देना है नहीं देना है। कोलकाता के ईडन गार्डन्स पे ये मुकाबला हुआ था, आइकॉनिक मैदान, अब आइकॉनिक टेस्ट मैच जिसको TEST CRICKET के इतिहास में हमेशा याद रखा जाए कि ऐसा भी हुआ था।
बिल्कुल।
एक टीम जो बैकफुट पर थी वहां से क्या पंच लगाती है वो टीम। वीवीएस लक्ष्मण की वो 200 250 से ज्यादा की पारी, दो सौ इक्यासी रन उन्होंने बनाए, 180 राहुल द्रविड़ ने बनाए। खास बात उस मुकाबले में हरभजन सिंह युवा थे, युवा हरभजन सिंह थे। पहली पारी में विकेट लिए पांच से ज्यादा, दूसरी पारी में पांच से ज्यादा विकेट लिए। पहली पारी में if I am not wrong सात विकेट, दूसरी पारी में छह विकेट, और फिर तेंदुलकर साहब के भी वहां पर विकेट थे दूसरी पारी में तीन विकेट।
जी।
स्पिन के जाल में ऑस्ट्रेलिया फंसी थी पहली पारी में भी, दूसरी पारी में, लेकिन भारतीय बल्लेबाजों का कमाल का प्रदर्शन। और साथ लेजेंडरी खिलाड़ी थे उस टीम में, आप देखिए वीवीएस लक्ष्मण, राहुल द्रविड़, तेंदुलकर, गांगुली, बड़े से बड़े खिलाड़ी, और युवा हरभजन सिंह ने ऑस्ट्रेलिया को पस्त कर दिया था। अब यहां पर भी हमारे पास युवा सरफराज खान है जिन्होंने इस वक्त न्यूजीलैंड को पस्त करके रखा है अपनी बल्लेबाजी से, शतक लगाकर खड़े हैं। और पहली पारी छियालीस पर Team India आउट हुई थी, लेकिन अब जिस स्टेज पर Team India खड़ी है, जितने रन बनाकर खड़ी है, और पांच की स्ट्राइक रेट से रन बनाए हैं Team India ने TEST CRICKET में, और वो बनाए किसके बदौलत?
जी।
Virat Kohli, Rohit Sharma, सरफराज खान और ऋषभ पंत, इनकी बदौलत एक बार फिर से वापसी, क्योंकि छियालीस पर ऑल आउट होने वाली टीम इसी टेस्ट मैच में दो दिन पहले आप आउट हुए थे, लेकिन उसके बाद वापसी इतनी शानदार।
बिल्कुल, और जिस तरीके से न्यूजीलैंड ने बैटिंग की थी और 402 रन उन्होंने बनाए, रचिन रविंद्र ने कमाल कर दिया, बेहतरीन शतक उनका आया और उनका तो बेंगलुरु बिल्कुल बेंगलुरु कनेक्शन भी है, उनका फैमिली यहाँ से आती है, तो न्यूजीलैंड ने सोचा भी नहीं होगा कि इस तरीके से COMEBACK जो है इंडिया अपनी दूसरी इनिंग्स में कर लेगी।
डेविन कॉनवॉय की पारी अच्छी रही,
और अभी भी देखें भारत के पास सात विकेट पड़े हैं और दोनों सेट बल्लेबाज हैं ऋषभ पंत और सरफराज। वो चाहेंगे कि भाई आज हम पूरा दिन बैटिंग कर ले, लेकिन बारिश एक खलल जो है डाल रही है, क्योंकि देखिए बारह रन की लीड है और यहाँ से अगर आप कम से कम देखिए कुछ कहा नहीं जा सकता टेस्ट मैच जिस तरीके से आ, आ, इन दिनों में खेला जा रहा है, लेकिन आखिरी दिन में हमेशा हमने देखा कि हमारे बेहतरीन गेंदबाजी होती है, चाहे अश्विन जडेजा की बात करें या बुमराह भी हमारे पास, तो फिर भी अगर हम 200 रन भी बनाएंगे तो उस तरह की गेंदबाजी जो हमने 2001 में देखी थी भारत की जहीर खान ने जिस तरीके से शुरुआती झटका दिया था ऑस्ट्रेलिया को, वैसा वाला स्पेल जो है जसप्रीत बुमराह करा सकते हैं और अश्विन और जडेजा की जोड़ी भी है, तो कुछ वैसे ही करिश्मा जो है इस टेस्ट मैच में देखने को मिल सकता है।
बस बारिश एक जो बड़ा खलल डाल रही है। देखिए अश्विन और जडेजा की जोड़ी के साथ साथ कुलदीप भी वहां पर हैं, बुमराह के साथ सिराज भी वहां पर हैं। पांचवें दिन का जब पिच की बात होती है बेंगलुरु टेस्ट में तो कहा जाता है कि देखिए स्पिन हावी होने वाली है। हमने देखा स्पिनर्स को यहाँ पर प्रभावी होते हुए, अश्विन और जडेजा ने वो अच्छी गेंदबाजी की, कुलदीप ने अच्छी गेंदबाजी की, तीन विकेट भी झटके। लेकिन उसके बाद आप देखिए कि क्या भारतीय टीम के लिए एक सेफ स्कोर होने वाला है, क्या भारतीय टीम टारगेट देने वाली है न्यूजीलैंड के लिए, क्योंकि आपने देखा रन भी बने हैं, न्यूजीलैंड ने रन भी बनाए हैं। हमने देखा कि इस पिच को लेकर जो बात कही जा रही है, जो भी रिपोर्ट्स निकल कर आ रही है, जो पिच एनालिसिस जो कह रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि पांचवें दिन पिच और टूटेगी, स्पिनर्स को और मदद मिलेगी।
हम्म।
लेकिन आप कितने रनों पर वो रिस्क लेना चाहेंगे? कहा जा रहा था कि डेढ़ सौ, दो सौ भी आप बना दोगे न्यूजीलैंड वहां पर फंस जाएगी, वो रन चेज आसान नहीं होने वाली। लेकिन क्या भारतीय टीम उतना कॉन्फिडेंस लेकर चलेगी या भारतीय टीम थोड़ा सा और एक मार्जिन लेकर चलेगी कि नहीं हमें रिस्क नहीं लेना, हमें थोड़ा सा तेज गति से रन बनाने, आज दिन भर में आप कम से कम दो सौ, ढाई सौ, ढाई सौ तक आप जाओ, फिर न्यूजीलैंड को आमंत्रित करो कि आइए दिन भर खेलिए, हम दस विकेट के लिए जाएंगे, आप ढाई सौ रन के लिए जाएंगे, अगर आपको जीतना है आप ढाई सौ बनाओ, हमें जीतना है, हमें दस विकेट लेनी है।
हम्म।
पांचवें दिन की पिच स्पिनर्स को कितनी मदद करने वाली, क्योंकि हमने देखा उछाल भी ऐसा नहीं है कि आपको उछाल एकदम वो एक लेवल पर देखने को मिल रही है, असीमित उछाल भी आपको देखने को मिल रही है। तो न्यूजीलैंड के बल्लेबाजों के लिए, कीवी बल्लेबाजों के लिए आखिरी इनिंग में बल्लेबाजी यहाँ करना आसान नहीं। और I think New Zealand के बल्लेबाज भी ये जानते हैं, कप्तान टॉम लेथम उनको भी उनकी ये पता है कि जब हम आखिरी इनिंग में बल्लेबाजी करने आएंगे ना, challenges won't be at peak, हमारे लिए बल्लेबाजी आसान नहीं। और खासतौर से जब आपके सामने वर्ल्ड क्लास गेंदबाज हैं जसप्रीत बुमराह, रवि अश्विन, रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, इनको आप कैसे टैकल करोगे इस पांचवें दिन, मतलब जो कि बहुत मुश्किल होने वाला है।
जी।
तो इसीलिए हम ये बात कर रहे हैं कि 2001 एक आइकॉनिक टेस्ट मैच, अब 2024 46 पे ऑल आउट होती है टीम, लेकिन उसके बाद कैसे जीत दर्ज करते हैं अपने आप में एक इतिहास है।
बिल्कुल, उस समय जहीर खान ने स्पेल की शुरुआत की थी, यहाँ पे जसप्रीत बुमराह जो है विकेट निकाल सकते हैं।
बुमराह करेंगे,
उस समय हरभजन सिंह ने सात विकेट एक इनिंग्स में ली थी, यहाँ पर वो काम जडेजा, अश्विन, कुलदीप कोई भी कर सकता है।
कुलदीप, जड्डू या अश्विन हो सकते हैं।
और बल्लेबाजी में भी हमने उस समय वीवीएस लक्ष्मण, राहुल द्रविड़ ने जो किया था वो इस समय देखिए यहाँ पर यंगस्टर्स कर रहे हैं।
और अब अब युवा बल्लेबाज को हम देख रहे हैं, हम युवा सरफराज खान को देख रहे हैं, हम अनुभवी Virat Kohli हंड्रेड आ जाए एग्जैक्टली।
और who knows Rishabh Pant के भी हंड्रेड आ जाए अगर जी।
हम युवा सरफराज खान को देख रहे हैं, हम एक्सपीरियंस्ड Virat Kohli, एक्सपीरियंस्ड Rohit Sharma को देख रहे हैं। हालांकि किस्मत का साथ दोनों को नहीं मिला, Virat Kohli थोड़ा सा टर्न के हिसाब से खेले थे लेकिन गेंद सीधी रह गई, वो हल्का सा एज लग गया।
जी।
Rohit Sharma वो डिफेंस करने के बाद गेंद जाके स्टंप से टकरा गई, थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट रहे, लेकिन युवा सरफराज खान, इनके अंदर वो काबिलियत है, आगे चलकर वो रवि अभी आगे चलकर राहुल द्रविड़ बन सकते हैं, वीवीएस लक्ष्मण बन सकते हैं, वो कैपेबिलिटी है। ऋषभ पंत क्या कहने हैं, तो शानदार बल्लेबाजी 2001 की यादें, लेकिन 2024 में दोबारा से ताजा होने वाली है इस टेस्ट मैच के चलते।
बिल्कुल, और कमाल ये भी है कि इंडियन टीम पिछले कुछ समय में जो है आखिरी दो दिन में टेस्ट मैच खत्म कर रही है। बांग्लादेश वाला हमने देखा जिस तरीके से टेस्ट मैच कानपुर वाला खत्म हुआ, और अब ये भी देखा, और ऐसा कई मर्तबा हुआ है, कई मर्तबा भारत ने पहली इनिंग्स में कम स्कोर बनाया है, लेकिन आते आते दूसरी इनिंग्स और आखिरी चौथे पांचवें दिन में गेम पलटा है।
खत्म कर रही है।
तो आई थिंक ये जो एग्रेसिव अप्रोच है उसको भी श्रेय जाता है, जो Rohit Sharma और जो गौतम गंभीर पीछे से बैक कर रहे हैं, जो इंग्लैंड लगातार कहता है कि हमें कॉपी किया बेसबॉल वाला, तो अपने तरीके से जो इंडियन क्रिकेट टीम खेल रही है उसका ये नतीजा है।
बिल्कुल एक अपना टेम्पलेट बनाया ना, हम आराम से भी खेल सकते हैं, हम तेज गति से भी खेल सकते हैं, ये हमारा स्टाइल, ये हमारा टेम्पलेट है।
बिल्कुल बिल्कुल, और इसका फायदा भी हो रहा है। और आई थिंक जितनी भी अपोजिशन टीम है, चाहे न्यूजीलैंड है या बांग्लादेश पहले थी या आगे इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया होंगी, तो उनके लिए भी एक तरह से खतरे की घंटी है ये कि उनको पता ही नहीं कि कहाँ मैसेज दिया है।
बिल्कुल एक मैसेज दिया है कि हम आखिरी पॉइंट तक हार नहीं मानेंगे, हम कभी भी वापसी कर सकते हैं।
बिल्कुल, और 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 अच्छी चीज़ ये है कि इंडिया आखिरी दिन तक भी जीत का सोचता है, ये नहीं सोचता कि हमें ड्रॉ कराना है।
जी
तो ये आई थिंक मेंटालिटी जो है ना अब इंडियन टीम में करंट टाइम्स में जो आई है, ये आई थिंक बाकी टीमों को आ, मतलब एक तरह से झटका भी दे रही है और इंडियन टीम जो है इससे बहुत फ़ायदा भी उठा रही है। आप जहाँ सोचते हैं कि ये ड्रॉ होगा वहाँ से भारत जीत के ले जाता है मैच।
बिल्कुल, तो इस टेस्ट मैच पर अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और स्पोर्ट्स जुड़ी तमाम अपडेट्स और खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Sports Live को।